हाथ बांधे क्यों खड़े हो हादसों के सामने ये हादसे भी कुछ नहीं आपके होसलों के सामने मेरे प्यारे दोस्तों आशा करता हूँ आपके जीवन में सब अच्छा चल रहा होगा आपका स्वास्त अच्छा होगा और आप पढ़ाई के लिए मोटिवेटेड होंगे बह कुछ आपको अगले दो से पांच मिनट में मैं आपके सामने सब कुछ बताने वाला हूँ लगातार वीडियो के साथ बने रहिएगा मेरे प्यारे दोस्तों अभी कुछ देर पहले ही ये नोटिफिकेशन आउट हुआ है वेबसाइट जो अपने अधिनस्त बोर्ट की है rsmsb.gov.radistan.gov.in पर और 3896 posts की घोशना की गई है जिसमें से 3200 something non-TSP हैं 6TSP होंगे आवेदन की तिथी भी घोशित है आवेदन आपको online करना होगा आवेदन की तिथी है 10 सितंबर से लेकर 9 October यानि exact 30 दिन का टाइम आपको दिया गया है इस form को भरने के लिए जादा इंतजा अर्मत कीजिएगा लास्ट के दिनों में वैसे भी website थोड़ी सी slow चलती है server busy हो जाता है तो जितना जल्दी आप form भरे एक chapter close होगा और फिर अपनी पढ़ाई में लग जाएए मेरे प्यारे दोस्तों परिक्षा ती थी अब देखें सबसे पहला जो change किया गया है जो बड़ list बनेगी मेरे प्यारे दोस्तों फॉर्म भरने की जो फीस है वो जनरल की OBC की MBC की साड़े तीन सो रुपए है नौन क्रीमी लियर की सामान्य और OBC की तो साड़े चार सो रुपए है OBC, MBC, EWS की साड़े तीन सो SC और ST तथा विशेश योग्यता वाले हमारे चात्रों के ल अब यहां पर एक बहुत important चीज़ बताने वाला हूं कि जो final year वाले मेरे दोस्त हैं appearing वाले जो मेरे दोस्त हैं वो भी form भर सकते हैं क्योंकि इसकी चैन प्रक्रिया थोड़ी लंबी चलेगी दो चरणों में exam है उसके बाद जाके document verification होगा तो मुझे लगता है दो exam का result और इसके बाद document verification तो definitely अभी जो final year के students हैं वो भी apply बहुत easily कर पाएंगे और अगर वो अच्छे से महनत करते हैं select होते हैं तो क्योंकि final year के हैं इसलिए कहीं पर अर्चन आएगी मुझे लगता ऐसा कुछ नहीं होगा साथी साथ मेरे प्यारे दोस्तों RSCIT या DOE ACC द्वारा कोई भी certified computer course आप compulsory इसमें रखा गया है राजिस्थान वाले आप लोग हैं तो RSCIT होना चाहिए अगर आपको यह form भरना है graduation साथ में appearing वाला भाई भी form भर सकता है अच्छा अब सामान्य वर्ग भया age की अगर बात कर है कि STSC का पात साल का चूट है जनरल में महिलाओं को पात साल की चूट है STSC OBC MBC महिलाओं को दस वर्ष की चूट है पर क्यूंकि 2016 के बाद अब वापिस यह vacancy आई है तो इसमें मेरे प्यारे दोस्तों तीन वर्ष की अतिरिक चूट प्रदान की जाएगी मतलब जनरल के ल जिनने 5 साल की 10 साल की चूट मिली है उन्हें 43 प्लस 10 की चूट मिलेगी इस दैट क्लियर आपने बोला हासर तो सबसे बड़ी इंफॉर्मेशन यह थी मेरे प्यारे दोस्तों उसके बाद दो चरणों में परिक्षा होगी मैंने आपको बताया प्रारंभिक परिक्षा और पास किया जाएगा पास होना है माक्स नहीं जुडेंगे अगर जितनी सीटे मैंने बताई आपको उससे पंदरा गुना में आपका नमबर आना चाहिए चाहे वह आप जस्ट उससे क्लियर हुए हो या बहुत अच्छे माक्स आयों मैटर नहीं करेगा प्यारंभिक मेरे प्यारे दोस्तों फरवरी 2022 में की जाएगी अभी इतना बताया गया है अभी नहीं बताया गया तो अपिस आपके सामने आऊंगा पर मोटा मोटा अगर देखा जाए तो सिलेबस आपको पता है राजिसान जी के इंडिया जी के करंट अफेर्स मैट्स रीजिंग तो आ सिलेबस का अगर आपने वेट किया मेरे दोस्तों तो आप बहुत महत्वपून समय खो देंगे और मुझे डेफिनिटी लगता है कि टाइम को खोना आप नहीं चाहेंगे साथी साथ मेरे प्यारे दोस्तों ग्राम विकास अधिकारी भड़ती की प्रारंभिक और मुक्य पर अधिकारी दन से पहले पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लें कमेंट बॉक्स में और डेस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया जा रहा है उसमें आपको पूरा नोटिफिकेशन मिलेगा जैसा कि मैंने आपसे कई बार कहा है अलग-अलग मौकों पर जब मैं आपके सामने आता जो की सीधे आपको उतकर्ष एप पर ग्राम सेवक अधिकारी के ओनलाइन कोर्स तक आपको पहुचा देगा आप चाहें तो उसे एकसेस कीजिए पेड कोर्स को और चाहें तो उसमें जो फ्री मॉडल पेपर्स है उन्हें भी एकसेस कर सकते हैं वहाँ पे हमारी तरफ से ज समस्य आ रही हो तो आप इस नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं या उतकर्ष.com स्टूडेंट सपोर्ट पर जाकर हमको मेल कर सकते हैं तो मेरे प्यारे दोस्तों आशा करता हूँ अभी के लिए बहुत कम समय में मैंने जो जो जरूरी सूचनाई थी वो सारी आपको बता दी क्य दस तारिक से आनि दो दिन बाद से फॉर्म चलू ओ रहे हैं इसकेंड दो चर्णों में एक्जाम होगा 18-40 जनरल को एज दी है तीन साल का कंसेशन फॉर एवरीबडी है उसके बाद 5 साल का 10 साल का आपकी केटेगरी वाइस पे और मतलब 43 फॉर एवरीबडी प्लस 5 एड प बताई जा रही है बोर्ट द्वारा फर्स्ट फेस की प्री एक्जैम की दिसेंबर और मेंस की फैबरल टेंटिटिव है सिलेबस और पूरी स्कीम कौन सा सब्जेक कितने मार्क्स का आएगा किस सब्जेक कितने क्वेशन साएंगे कितने भाग का परिक्षा होगा वो सब आपको बोर्ट द्वारा जल्दी सूचित किया जाएगा और जैसी बोर्ट सूचित करेगा मैं आपके सामने उसे समझाने जरूर आऊंगा इस उमीद और वादे के साथ अभी के लिए इतना ही लग जाएए पढ़ाई में क्यूंकि जो सोवत है वो खोवत है तो आप खोना नहीं चाहेंगे मुझे ऐसी पूरी आपसे उमीद है आपसे आशाय है कि इस बार परिक्ष आपके स्वस्तर रहें खुश रहें बाबाई हेव नाइस देए